हैलो फ्रेंड्स मैं हुकुंज और आप देख रहे हैं इजी कुकिंग टिप्स आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूं आम पापर की रेस्पी जो कि बहुत ही टेस्टी होती है बहुत ही मीकी बनती है इसे जरूर ट्राइ करें आम पापर बनाने के लिए मैंने आपर लिया ह बल्क नहीं आप यह हैं रिए मैंग निकाल लेंगे में है इसए ग्रैंटिंग जार में डालेंगे और इसमें साथ में डालेंगे हम चीनी लिए एक कप से कम है है अब इसे हम पीस लेंगे और ये मेने आम का पिस्ट बना लिया है। हम फुर। डायरिक्ट भी शुखी सम्हें सकते हैं। पकाने की जरमत नहीं है, इसे हम दो मुनेट के लिए पकाएंगे, इसे चलाते हो पकाएंगे, यह तले की चपत में लबता है, अब हम इपक चुगा है, अब हम एक प्रेट लिए, भी हम घी लगा देंगे उसमें हम इस मिक्स्चर को डालेंगे और फैला देंगे, आप इसे तरीके से ट्रास्टिक के लिए पर इखला सकते हैं, विकलने में जलती है, आसाम हो जाता है, और इसे हम दो दिन तक दूपने सुखाएंगे, दो दिन के बाद लिए देखिए, शुचिका है जैसे, इस निकाल लेते हैं, एक चा को लेंगे और इसके किनारो को निकालेंगे, यह हमारा आम पापर निकल चुका है, इसके हम छोटे-छोटे पीस काट लेंगे, उम असर बाल को लेंगे, ड्यूजिभ स्बस्टाराएंगे, यह हमारा आम पापड तयार हो चुका है रेस्पी पसंद आए तो लाइक करें, सेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें